आज की डेट है सिक्स APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा आर्टिकल है ईडी के बारे में। क्यों न्यूज में ये टॉप न्यूज का आर्टिकल है, द हिंदू में आया है। ईडी ने अभी तमिलनाडु के कुछ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है उनको सम्मन भेजा है कि आप हमारे सामने पेश हो। इन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने मना कर दिया है। क्यों मना कर दिया है? इन्होंने पहला रीजन दिया है कि इलेक्शन आने वाले, हम हैं बिजी इलेक्शन में, तो हम आपके सामने आ नहीं सकते। दूसरा इन्होंने रीजन दिया है हमें कई सारी पॉलिसीज लागू करनी है, इसलिए हमारे पास टाइम नहीं है, हम ईडी के सामने पेश हो नहीं सकते। ये मामला गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि under PMLA act, prevention of money laundering act है ना, उसके तहत ईडी है किसी भी व्यक्ति को कभी भी समन दे सकती है, कभी भी अपने समक्ष बुला सकती है। तो अब जिसको भी बुलाती है उनका दायित्व बनता है कि वो ईडी के सामने आए, या तो स्वयं आए या अपने एजेंट को भेजे। इस प्रकार से डिस्ट्रिक्ट जो कलेक्टर है उनका मना करना ये देश की कानून व्यवस्था के लिए सही नहीं है, देश की जो न्याय व्यवस्था उसके लिए सही नहीं है, उनको ईडी के सामने पेश होना चाहिए। ये था पहला आर्टिकल जो कि टॉप न्यूज का था। ठीक है, इस पॉइंट को आप मेंस या इंटरव्यू में यूज कर सकते हो। प्रीलिम के लिए तो ज्यादा यूज नहीं होगा। प्रीलिम के लिए ईडी के बारे में आपको पता होना चाहिए, इन्फॉर्मेशन डायरेक्टोरेट के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो एक बेल से संबंधित है। क्या सीन है कि अभी है ना संजय सिंह जो कि आम आदमी पार्टी के नेता है, इनको बेल मिल गई है। ठीक है जी, अब ये होती है, ये आर्टिकल तो अच्छा है बट इसमें पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा है, तो इसे पढ़ने की जरूरत नहीं, क्योंकि पॉलिटिक्स है ना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। ये सारी इसमें दे रखा कि इनके पास ही कुछ नहीं मिला है तो इनको ऐसे ही पकड़ लिया गया था, तो ये सारी चीजें पॉलिटिक्स इसमें ज्यादा है तो हमारे लिए काम की चीज नहीं है। हम चलेंगे हमारे पहले आर्टिकल की ओर, जो आर्टिकल है आरबीआई के 90 साल पूरे हो चुके हैं, तो आरबीआई के 90 वर्ष के समारोह के बारे में, सेरेमनी के बारे में। क्यों न्यूज में प्रधानमंत्री मोदी जी ने आरबीआई को जो 90 साल पूरे हो चुके हैं इस उपलक्ष्य में इस समारोह को संबोधित किया है, इसलिए ये न्यूज में। न्यूज आपको समझ में आ गई। प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा आरबीआई के 90 वर्ष के जो समारोह था उसको ऑब्जर्व एड्रेस किया गया है, इसलिए न्यूज में। तो न्यूज हमारे लिए खास इंपॉर्टेंट है नहीं। हम बात कर लेते हैं आरबीआई के बारे में। सबसे पहले आरबीआई के बैकग्राउंड के बारे में बात करते हैं, हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं। आरबीआई की जो स्थापना हुई थी ना, उससे पहले क्या हुआ था, 1920 के जो दशक था उसमें यूएस में एक क्राइसिस आया था। ये बहुत बड़ा क्राइसिस था। इस दौरान यूएस की जो शेयर मार्केट थी 50% गिर चुकी थी, स्थिति बहुत ही ज्यादा खराब थी। तो इसका असर है पूरे विश्व में देखने को मिला। भारत में भी इसका असर हुआ। भारत की जो बैंकिंग व्यवस्था थी वो खतरे में आ चुकी थी। तो इस सबको रेगुलेट करने के लिए आरबीआई ने एक कमीशन को गठन किया। इस कमीशन, कमीशन का नाम था यंग हिल्टन कमीशन या हिल्टन यंग कमीशन, इसको भारत भेजा और कहा कि भारत में है ना जो इस प्रकार का क्राइसिस फ्यूचर में आए उससे निपटने के लिए कोई व्यवस्था होनी चाहिए, तो क्या किया जा सकता है। इस कमीशन ने सजेशन दिया, सिफारिश की कि भारत में एक सेंट्रल बैंक होनी चाहिए, एक केंद्रीय बैंक होनी चाहिए जो कि सारी जो अन्य बैंक है उनको नियंत्रित करे, उन्हें रेगुलेट करे, पूरा फाइनेंशियल व्यवस्था है, फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है, वित्तीय व्यवस्था है, उसको रेगुलेट करने का काम करे, ऐसी एक बैंक होनी चाहिए। इसी के तर्ज पर 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना की गई थी कि भारत में एक सेंट्रल बैंक होनी चाहिए, इसलिए भारत में आरबीआई की रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1935 को। अब 1935 को ये आरबीआई की स्थापना की, अब इसको पावर देने के लिए, इसको शक्तियां देने के लिए एक एक्ट लागू किया गया था, एक एक्ट पार्लियामेंट में पारित किया गया था, जिस एक्ट का नाम था RBI act, reserve bank को reserve bank of India act 1934, RBI bank अधिनियम 1934 का ये एक्ट पारित किया गया था, ये अधिनियम पारित किया गया था, इसके द्वारा आरबीआई को शक्तियां दी गई थी। अब ये बैकग्राउंड हो गया। अब बात करें, ये देखो आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी। इसके लिए आरबीआई एक्ट लाया गया था, आरबीआई एक्ट 1934 लाया गया था। इसलिए आरबीआई की उस टाइम है ना हेडक्वार्टर कहाँ था, मुख्यालय था उस टाइम कोलकाता में, आज की जो कोलकाता है ना वहां पर इसका मुख्यालय था। बाद में लेटर ऑन 1937, 1937 में इसका हेडक्वार्टर है वो मुंबई शिफ्ट कर दिया। पहले कोलकाता था, बाद में मुंबई शिफ्ट कर दिया। अभी इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? अभी इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसकी तीन चार और ब्रांचें भी है, चार रीजनल ब्रांचें भी है। एक तो मुंबई में है हेड ब्रांच, उसकी तीन रीजनल ब्रांचें भी है, ये अलग अलग जगह जैसे चेन्नई वगैरह है, इसकी तीन रीजनल ब्रांचेज भी है। ठीक है जी। अब पहले क्या हुआ था, 1974 से पहले ये एक प्राइवेट एंटिटी था, मतलब निजी कंपनी के रूप में काम करता था, निजी बैंक के रूप में। उन्नीस सौ उनचास में, 1949 में, उन्नीस सौ उनचास में इसे राष्ट्रीय बैंक घोषित कर दिया, इसका नेशनलाइजेशन घोषित कर दिया है ना, इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया और इसे एक सेंट्रल बैंक बना दिया जो कि गवर्नमेंट के अंडर में थी। क्या हुआ, उन्नीस सौ उनचास से पहले ये एक प्राइवेट बैंक थी, बाद में उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया और ये एक गवर्नमेंट बैंक बन गई जो कि केंद्रीय बैंक कही जाती है। पूरे भारत के अन्य बैंक है वो इसके अंडर में आ गई। तो ये इसका बैकग्राउंड था। अब इसके पहले जो गवर्नर थे जिनका नाम था ऑब्सबॉर्न स्मिथ, ये ऑब्सबॉर्न स्मिथ थे, इसके पहले गवर्नर थे। पहले भारतीय गवर्नर के बारे में बात करें तो सर सी डी देशमुख है वो पहले इसके भारतीय गवर्नर थे। बैकग्राउंड हमने पूरा पूरा देख लिया। ऑब्सबॉर्न स्मिथ इसके पहले गवर्नर थे, सर सी डी देशमुख इसके भारतीय पहले गवर्नर थे, ये तो इसके थे। अब इसे रूल कौन करता है, रेगुलेट कौन करता है, किस प्रकार से ये काम करती, तो केंद्रीय निदेशक मंडल जो डायरेक्टरेट मंडल होता है उसके द्वारा इसे रेगुलेट किया जाता है। और ये जो बोर्ड होता है ना जो इसको रेगुलेट करता है, इसकी अपॉइंटमेंट केंद्र सरकार के द्वारा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके द्वारा इसकी की जाती है। उसका टर्म होता है 4 साल के लिए। ये सारा बोर्ड होता है ना, इसका टर्म 4 साल के लिए होता है और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इनको अपॉइंट किया जाता है। इनमें इसकी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें, इसकी संरचना के बारे में बात करें तो इसमें एक तो गवर्नर होता है, ठीक है, जो कि अभी गवर्नर ना, एक गवर्नर, चार इसमें डेप्यूटी गवर्नर, एक गवर्नर, चार डेप्यूटी गवर्नर होते हैं, प्लस दस गवर्नमेंट की ओर और दस प्लस टू यानी बारह गवर्नमेंट की ओर से मेंबर होते हैं। इसकी संरचना में एक गवर्नर होता है, चार डेप्यूटी गवर्नर होते हैं, दस प्लस दो यानी कि बारह होते हैं वो गवर्नमेंट की ओर से मेंबर होते हैं। दस प्लस दो क्यों? दस तो अलग अलग संस्थाओं से होते हैं, दो डायरेक्ट गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। ये बारह मेंबर गवर्नमेंट की ओर से, चार इसके रीजनल जो ऑफिस होते हैं उनके बोर्ड के जो अध्यक्ष होते हैं, उनके जो निदेशक होते हैं वो इसमें होते हैं। तो टोटल मेंबर कितने हो गए? एक गवर्नर प्लस चार डेप्यूटी गवर्नर, पांच प्लस बारह ये पांच सत्रह प्लस चार वो, इसमें इक्कीस टोटल मेंबर हो गई। ये इक्कीस मेंबर इसमें काम करते हैं। अब इसमें इसके कार्य के बारे में बात करते हैं, इसके फंक्शन के बारे में बात करें तो आरबीआई के फंक्शन क्या क्या। सबसे पहले मॉनेटरी पॉलिसी बनाना। आरबीआई है वो मौद्रिक नीति बनाती है, मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है। ये मौद्रिक नीति क्या होती है? आरबीआई रेपो रेट के थ्रू, रिवर्स रेपो रेट के थ्रू, अलग अलग टूल होते हैं, उन टूल के थ्रू, उस टूल के थ्रू आरबीआई क्या करती है? मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है। यानी कि देश में महंगाई, देश में जो मनी का फ्लो है ना, पैसों का फ्लो, वो कैसा होना चाहिए, इस सबको रेगुलेट करने के लिए मौद्रिक नीति बनाती है। किस प्रकार से बनाती है? इस रेपो रेट को मुख्य यूज किया जाता है रेपो रेट का। रेपो रेट क्या होता है? रेपो रेट वो रेट होता है जिससे बैंक होती है ना, वो आरबीआई से पैसे लेती है। बैंक जो जिस रेट पे आरबीआई से पैसे लेती है, उधार लेती है, उसे रेपो रेट कहा जाता है। तो इस रेपो रेट के द्वारा आरबीआई है वो महंगाई को कंट्रोल करती है। कैसे करती है वो इकोनॉमी का टॉपिक है। नॉर्मल सी चीज है कि आरबीआई ना रेपो रेट को बढ़ा देती है जब आरबीआई को महंगाई कम करनी होती है, और बढ़ानी होती है तो रेपो रेट को कम कर दी। इस प्रकार से आरबीआई वो मौद्रिक नीति बनाती है और महंगाई को कम करती है। एक आगामी ये भी मान लो आरबीआई महंगाई को भी कम करती है। कैसे करती है? रेपो रेट के थ्रू। ये इसका सब फंक्शन है। मतलब पहला काम है मौद्रिक नीति बनाना रेपो रेट के थ्रू, फिर महंगाई को कम भी करना। महंगाई को कम करने का टारगेट है आरबीआई दो से छह परसेंट के बीच महंगाई को कम कर रखने का आरबीआई को टारगेट दिया गया है। ये आरबीआई का दूसरा फंक्शन है। इसके अलावा आरबीआई जो हमारा पूरा फाइनेंशियल सिस्टम है, हमारा पूरा वित्तीय प्रणाली है, उसको भी रेगुलेट करने का काम करती है। इसे बैंकर्स ऑफ भी बैंक कहा जाता है। कोई भी बैंक होती है उसे कुछ भी लोन वगैरह लेना होता है तो आरबीआई से लेती है, इसलिए इसे बैंकर ऑफ बैंक भी कहा जाता है। इसे लेंडर ऑफ लास्ट रिजोर्ट भी कहा जाता है। लेंडर ऑफ लास्ट रिजोर्ट का मतलब क्या होता है? लेंडर ऑफ लास्ट रिजोर्ट का मतलब होता है किसी भी बैंक को, यानी बैंक मानो गवर्नमेंट मानो, ठीक है, उसको पैसे चाहिए होते हैं ना, उधार चाहिए होते, वो कहां से लेगी? लास्ट है वो आरबीआई ही बचेगी। किसी भी बैंक को अगर उधार चाहिए ना तो वो आरबीआई से लेगी। तो लेंडर ऑफ लास्ट रिजोर्ट भी कहा जाता है, इसे बैंकर ऑफ बैंक भी कहा जाता है। ये चीजें याद रखना, ये यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगी आरबीआई के फंक्शन क्या क्या है। लेंडर ऑफ लास्ट रिजोर्ट है, ये बैंकर ऑफ बैंक भी है, ये गवर्नमेंट बैंक भी है। गवर्नमेंट बैंक कैसे? गवर्नमेंट को अगर उधार चाहिए कहां से लेगी? आरबीआई से लेगी। गवर्नमेंट को अपने कोई बॉन्ड रिलीज करने कहां से करेगी? ये आरबीआई के द्वारा करवाएगी।
जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, राज्य की जो सरकारें होती है, उनको उधार चाहिए कहाँ से लेगी? आरबीआई से लेगी। तो ये गवर्नमेंट की भी बैंक होती है। तो ये इसके फंक्शन याद रखना इसे बैंकर ऑफ बैंक कहते हैं, इसे लेंडर ऑफ लास्ट रिजोर्ट भी कहा जाता है। पूरे जो फाइनेंशियल सिस्टम था उसको रेगुलेट करने का काम करती है। जो बैंक होती है ना, अन्य अलग अलग प्रकार की बैंक होती है, ठीक है, जो कॉमर्शियल बैंक होती है वो अपने कुछ पैसे होती है वो आरबीआई में रखती है। कैसे रखती है? सीआरआर के फॉर्म में, कैश रिजर्व रेशियो होती है, इसके फॉर्म में जो बैंक होती है वो अपने पैसे कहाँ रखती है? आरबीआई में रखती है। क्यों रखती है ये आरबीआई में? आरबीआई में इसलिए रखती है, कभी कभार क्या होता है बैंक में बैंकरप्ट हो जाती है, कोई ऐसी सूचना आ गई कि ये बैंक बंद हो सकती, तो लोग है अपने पैसे लेने के लिए भागेंगे कि हमारे पैसे वापस करो। तो अब इनके बैंक में पैसे नहीं होंगे तो ये कहाँ से देंगे? इसलिए आरबीआई है वो कुछ परसेंटेज है वो हिस्सा आरबीआई में कैश के फॉर्म में रखवाती है। जैसे कैश के फॉर्म में होता है उसे आरआर का, सीआरआर कहा जाता है, फिर एसएलआर भी होता है। एसएलआर में क्या होता है? एसएलआर में गोल्ड होता है, फॉरेन करेंसी होता है, इस प्रकार से एसएलआर भी रखवाती है। तो इस प्रकार का काम है वो आरबीआई करवाती है, ताकि अगर ऐसी स्थिति आ जाए, पैनिक की स्थिति, तो आरबीआई वो पैसे, मतलब जो बैंक होती है अपना पैसे लौटा सके, लोगों का विश्वास बना रही, इसलिए आरबीआई इस प्रकार के काम करती है ताकि जनता का है वो पूरा विश्वास बना रही है, जो बैंकिंग सिस्टम है उस पर विश्वास बना रखे, इसलिए आरबीआई है वो बैंकों को उधार रखवाती कि आप है ना आरबीआई में अपने पैसे रखो। ठीक है जी, ये हमने देख लिया, बैंकर ऑफ बैंक देख लिया। फिर गवर्नमेंट बैंक भी होती है, ये गवर्नमेंट बैंक के रूप में भी काम करती है। ये जो विदेशी मुद्रा होती है ना, फॉरेन एक्सचेंज, मतलब एक एक्ट है FEMA act, foreign exchange regulation act है, FEMA act, foreign exchange money regulation act है, मैनेजमेंट एक्ट है, ठीक है। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 1999, 1999 का विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम है, ठीक है जी। इसको रेगुलेट काम करे फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 99 का 1999 में। इस एक्ट के द्वारा आरबीआई है वो विदेशी जो मुद्रा होती है उसे रेगुलेट करने का भी काम करती है। विदेशी मुद्रा को रेगुलेट कौन करता है? आरबीआई करती है। कौन से एक्ट के तहत? फेमा एक्ट के तहत, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है 1999, 1999 का, इसके तहत आरबीआई है वो विदेशी मुद्रा को मैनेज करने का भी काम करती है। इसके अलावा आरबीआई के पास एक ताकत है, एक पावर है, इसके तहत आरबीआई है एक रुपए का नोट और कॉइन को छोड़ के, जो कॉइन्स होते हैं उनको और एक रुपए का नोट इसको छोड़ के जितने भी बाकी नोट्स हैं वो आरबीआई के द्वारा छापी जाती है। जितने आप करेंसी यूज कर रहे हैं वो आरबीआई के द्वारा ही छापी जाती है। इस पर गवर्नर के साइन होते हैं और गवर्नर ऐसा लिखते हैं धारक को अदा करने का वादा करता हूँ ये वो, तो वो आरबीआई के द्वारा ही छापी जाती है। तो मुद्रा भी जारी करता है, यानी करेंसी नोट भी छापने का काम है वो आरबीआई के द्वारा किया जाता है। ये विकासात्मक भूमिका भी निभाती है, डेवलपमेंट की फंक्शन भी यूज करती है। साथ ही साथ पेमेंट एंड रेगुलेशन एक्ट है, उसके तहत जो पेमेंट बैंक है उनको भी रेगुलेट करती है, जो पेमेंट सिस्टम है उनको भी रेगुलेट करने का काम है वो आरबीआई के द्वारा किया जाता है। तो ये आरबीआई के फंक्शन से संबंधित था, ये हमारा पूरा आर्टिकल था आरबीआई से संबंधित। नेक्स्ट जो आर्टिकल है हमारा वो हवाना सिंड्रोम के बारे में। ये न्यूज में क्यों है? देखो क्या हुआ था, हवाना सिंड्रोम है ना, वो कुछ न्यूज आई थी कि वहां पर ये इसकी बीमारी है वापस देखी गई है, इससे संबंधित न्यूज थी। तो न्यूज हमारे लिए महत्वपूर्ण है नहीं, हमारे लिए हवाना सिंड्रोम महत्वपूर्ण हो जाता है। सबसे पहले देखेंगे हवाना सिंड्रोम होता है क्या। ये देखो देश है यूएसए, इसके बारे में आप सब जानते होंगे। इसके नीचे ये है क्यूबा, ठीक है, इसके बारे में भी आपने सुना होगा। यूएसए और क्यूबा के बीच में कुछ समय तक रिश्ते खराब थे। क्यों खराब थे, इसके अलग अलग रीजन थे, उसमें नहीं पढ़ेंगे हम, काफी डिटेल हो जाएगा। क्यूबा की ये राजधानी है हवाना, जिसका नाम है। 2015 के बाद में इन दोनों के रिश्तों में आया सुधार। क्यूबा और यूएसए के रिश्तों में 2015 के बाद में सुधार आया। अब क्या हुआ, यू मतलब दोनों के रिश्तों में सुधार आया तो अमेरिका ने, यूएसए ने हवाना है ना, उसमें अपनी एम्बेसी खोली। हर देश खोलता है जहां रिश्ते अच्छे होते, एम्बेसी खोली। इस एम्बेसी खोली तो कुछ यूएसए के लोग इस एम्बेसी में काम करने के लिए आएंगे। जी हाँ, ये लोग काम करने के लिए आए। अब धीरे धीरे ये देखा गया, ये जो लोग एम्बेसी में काम कर रहे थे उनमें कुछ बीमारियां देखी गई। क्या बीमारियां देखी गई, उनमें अचानक क्या हुआ कि उनको तेज आवाजें सुनाई दे रही है। ये जो आदमी बैठा है उसको तेज आवाजें सुनाई दे रही है। अब कहां से आवाज सुनाई दे रही है ये नहीं पता, बट इनको तेज तेज आवाजें सुनाई दे रही। पहला ये हो रहा है, बाद में कभी कभार ये हो रहा है उसको कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा, कभी तेज तेज आवाज सुनाई दे रही, कभी कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है। अचानक इसका हेडेक होने लग रहा है, अचानक ये डिप्रेस में जा रहा है। तो इसके मानसिक मतलब जो दिमाग होता है उससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा बीमारियां देखने को मिली। तो ऐसा एक पर्सन के साथ नहीं, जितने भी लोग एम्बेसी में रह रहे थे सबके साथ ऐसा हो रहा था। तो अभी पता चला भाई ऐसा हो क्यों रहा है, तो इसकी जांच हुई। तब पता अलग अलग लोगों ने थ्योरी दी। कुछ लोगों ने कहा ये रसिया कर रहा है, रसिया एक सीक्रेट आर्मी है रसिया की, उसके द्वारा ये सब कर रहा है। रसिया एक एनर्जी यूज करता है जिसका नाम है 29155। ये एनर्जी के थ्रू जो हवाना में यूएसए की एम्बेसी है उस पर अटैक करवा रहा है, उनके लोगों को इस प्रकार की डिजीज हो रही है। दूसरा क्या हुआ रहा, दूसरा थ्योरी क्या थी, पहली तो थी रसिया के द्वारा ये एनर्जी यूज की जा रही, दूसरा ये थ्योरी थी कि एक सोनिक अटैक होता है। सोनिक अटैक में क्या होता है, ये माइक्रोवेव्स होती है जो आपके मोबाइल वगैरह में होती है, ये माइक्रोवेव्स होती है, इस माइक्रोवेव के थ्रू अटैक किया जाता है किसी पर्सन पे। देखो मोबाइल में आती है ना वो कम होती है, बट अचानक बहुत सारी जो माइक्रोवेव थी किसी पर्सन पे अटैक कर जाते हैं तो उसका जो मानसिक संतुलन वो बिगड़ जाएगा। तो सोनिक अटैक किया जा रहा है, ये माइक्रोवेव हाई पावर माइक्रोवेव से भी अटैक किया जा रहा है, इसलिए ये लोग है वो बीमार पड़ रहे हैं। तो ये हवाना सिंड्रोम है क्या? हवाना सिंड्रोम है, हवाना में जो लोग रह रहे थे उनको कुछ बीमारी बीमारी हुई, इसलिए हवाना सिंड्रोम कहा जाता है। इसमें सोनिक अटैक मान लो या फिर जो माइक्रोवेव होती है उसके द्वारा किसी पर्सन पर, किसी व्यक्ति पर अटैक किया जाता है, जिससे क्या होता है, जिससे उसका मानसिक संतुलन बिगड़ जाता है, उसे बहुत ज़्यादा बीमारियां होती है, उसे सुनाई नहीं देता है, कभी कभार तेज आवाज़ सुनाई देती है, सिर दर्द होने लगता है, ऐसे शरीर कम कंपाने लगा जाता है, याददाश्त वो भूल जाता है, उसकी मेमोरी लॉस हो जाती है, इस प्रकार की बीमारियां होती है, ये हवाना सिंड्रोम में होती है। तो ये सारा आर्टिकल था हमारा हवाना सिंड्रोम के बारे में। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है, जर्मनी ने कैनबिस को लीगलाइज कर दिया है, ठीक है। किसके लिए लीगलाइज कर दिया? रिक्रिएशन यूज के लिए। रिक्रिएशनल यूज क्या होता है?
जर्मनी ने मनोरंजन उपयोग होता है उसके लिए कैनबीज को वैध कर लिया है, इसलिए ये न्यूज़ में सिंपल सी चीज़ है। जर्मनी ने कैनबीज था उसको लीगल कर दिया है, वैध मतलब वहाँ पे यूज़ किया जा सकता है, जो कि मनोरंजन जो होता है ना, मनोरंजन पर्पज उसके लिए यूज़ किया जाता है, इसलिए न्यूज़ में आया। इससे पहले भी जो यूरोपियन यूनियन है उसके कुछ देश जैसे कि लग्जमबर्ग है, माल्टा है, उनके द्वारा भी इसे लीगल घोषित कर दिया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बन जाती है कि वहाँ पे इसका बहुत बड़ा मार्केट है वो ओपन हो चुका है। अब बात करें ना कैनबीज के बारे में, तो कैनबीज क्या है? कैनबीज एक शाकाहारी पादप है, शाकाहारी पौधा है। शाकाहारी मतलब ये होता है ना हर्बीवोर्स, तो ये एक हर्बेसियस प्लांट है कैनबीज जिसका नाम है। इसका यूज है ना काफी लंबे समय से होता आ रहा है, लगभग 5000 वर्ष से इसका यूज हो रहा है। और इसका यूज औषधि यानी कि ड्रग्स होता है, मेडिसिन, इस पर्पज से भी हो रहा है, और मनोरंजन जैसे कि आप हुक्का वगैरह है ना वैसे यूज करते हो वैसे भी इसका यूज होता आ रहा है। पहले आपने देखा मदुरा वगैरह उसका यूज किया जाता था राजा महाराजा के द्वारा, तो मनोरंजन के पर्पज से भी यूज होता आ रहा है इसका, और साथ ही साथ में जो मेडिसिन होता है उसके पर्पज से भी इसका यूज हो रहा है। इसका यूज मोस्ट ऑफ जो साउथ एशिया है, जो ईस्टर्न एशिया है, वहां पर इसका ज्यादा यूज देखा जाता था। आज ये पूरे वर्ल्ड में इसका यूज देखने को मिल रहा है। कैनबीज के बारे में बात करें तो प्लांट हमने देख लिया, एक शाकाहारी प्लांट है। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? इसका कैनबीज या जो मारिजुआना होता है इसका उपयोग दवाओं के रूप में किया जाता है। जो इलिसेट दवाई होती है, जो अवैध दवाई होती है ड्रग्स, उनमें इसका यूज हो पाया जाता है। इसका जो केमिकल जो फॉर्म होती है वो काफ़ी टफ होती है, समझने में काफ़ी दिक्कत आती है, क्योंकि इसमें जो संरचना होती है इसकी रासायनिक संरचना काफ़ी जटिल होती है, इसे समझने में कठिन होता है। इसका जो उपयोग है, सिग्निफिकेंस, महत्व के बारे में बात करें, इसका महत्व क्या होता है, इसका यूज कहाँ होता है। इसका यूज है ना, एक तो हमने देखा सांस्कृतिक कल्चरल पर्पज से भी होता है, इसका जो हुक्का वगैरह होता है उसमें भी यूज किया जाता है, तो कल्चरल पर्पज से भी होता है। औषधि यानी कि ड्रग्स के रूप में, मेडिसिन के रूप में भी इसका उपयोग होता है। अब मेडिसिन के रूप में कहाँ कहाँ इसका यूज होता है? क्रोनिक दर्द होता है, आपके पेन हो रहा है तो पेन को रोकने में भी इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ में सूजन आ जाती है शरीर के किसी पार्ट में तो इसे रोकने में यूज किया जाता है। कैंसर को रोकने में भी इसका यूज किया जाता है। न्यूरोपैथी, मानसिक तनाव से संबंधित कोई बीमारी है उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ उल्टी मतलब वॉमिटिंग वगैरह है उसमें भी इसका यूज किया जा सकता है। मिर्गी का जो दौरा पड़ता है ना, मिर्गी का दौरा, मिर्गी को बोला जाता है इलेपेसी, ठीक है, इपेलेसी, इसमें भी इसका उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। और साथ ही साथ कई सारे सिंड्रोम होते हैं उसे ठीक करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। अल्जाइमर जो रोग होता है उसको रोकने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। तो इसका उपयोग बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। हम बात कर रहे हैं कैनबीज के बारे में। कैनबीज हमने देखा जो कि प्लांट बेस्ड है, जो कि शाकाहारी प्लांट है, और इसका यूज़ भी देखा क्रोनिक है, कैंसर में भी होता है, उल्टी वगैरह जो होती है ना वॉमिटिंग उसमें हो जाता है, अल्जाइमर में भी होता है, ये जो कई सारे सिंड्रोम देखे उसमें होता है, मिर्गी में भी इसका उपयोग होता है। इसे ठीक करने में कैनबीज का उपयोग किया जाता है। अभी इसको लीगल घोषित कर दिया जर्मनी में। तो ये कैनबीज से संबंधित हमारा आर्टिकल था। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है एक वेधशाला, जिस वेधशाला का नाम है कोइड कनाल वेधशाला है, ठीक है। वेधशाला का मतलब होता है ऑब्जर्वेटरी, ठीक है। इसको 125 वर्ष पूरे हो चुके हैं, तो यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक बन गया ऑटोमेटिकली। ये कॉइन कैनाल जो सौर वेधशाला है, यानी कि कॉइन कैनाल सोलर ऑब्जर्वेटरी है, इसको 125 वर्ष पूरे हो चुके हैं, इसलिए न्यूज़ में। अब न्यूज़ तो हमने देख ली, हम बात कर लेते हैं कॉइन कैनाल सोलर ऑब्जर्वेटरी के बारे में। तो इसको देखने से पहले इसके बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो सबसे पहले क्या होता है, नाइनटीन सेवेंटी टू, उन्नीस सौ बानवे में, नाइनटीन सॉरी सेवनटीन नाइनटी टू, सत्रह सौ बानवे में, ये तो सत्रह सौ बानवे, उन्नीस सौ नहीं, सत्रह सौ बानवे में ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा एक ऑब्जर्वेटरी बनाई गई थी। ये ऑब्जर्वेटरी कहाँ थी? मद्रास में। मद्रास में सत्रह सौ बानवे में ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा एक ऑब्जर्वेटरी बनाई गई थी, एक वेधशाला बनाई गई थी। वेधशाला क्या होती है? जहाँ पर रिसर्च की जाती है, एस्ट्रोनॉमिकल से संबंधित रिसर्च की जाती है, सोलर सिस्टम से संबंधित रिसर्च की जाती है। ऐसी एक वेधशाला यानी कि रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाया गया था, ऑब्जर्वेटरी बनाई गई थी सत्रह सौ बानवे में। ये ऑब्जर्वेटरी क्या करती थी? ये इस प्रकार की पहली ऑब्जर्वेटरी थी जो स्पेस के बारे में जानकारी देने के लिए बनाई गई थी, ठीक है। इसमें कुछ दूरबीन लगे हुए थे, साथ में कुछ क्लॉक्स भी लगे हुए थे जो कि स्पेस के बारे में जानकारी देते थे। तो इसमें छोटे मोटे कई उपकरण लगे हुए थे। बाद में जो अठारह सौ अड़सठ में इस ऑब्जर्वेटरी के द्वारा, जो ये मद्रास ऑब्जर्वेटरी थी, इसके द्वारा पहली बार जो सूर्य ग्रहण तो पहले भी हुआ होगा, बट पहली बार सूर्य ग्रहण जो हुआ था उसको कैद किया गया, उसको कैप्चर किया गया। किस प्रकार से जो सूर्य ग्रहण होता है उसको कैप्चर किया गया था, किसके द्वारा? ये जो मद्रास ऑब्जर्वेटरी थी इसके द्वारा, ठीक है, अठारह सौ अड़सठ में। इसके बाद में ये जो ऑब्जर्वेटरी थी उसको मर्ज कर दिया गया, किसके साथ में? अठारह सौ निन्यानवे में इस ऑब्जर्वेटरी को कोइड कैनाल जो सोलर ऑब्जर्वेटरी उसके साथ में मर्ज कर दिया गया। क्यों मर्ज कर दिया गया? ये जो मद्रास ऑब्जर्वेटरी थी ये क्या करती थी? ये स्पेस है, सोलर सिस्टम है, इससे संबंधित जानकारी देती थी। अब इसके साथ साथ भारत में ड्रॉट बहुत पड़ते थे, तो भारत के मौसम से संबंधित भी एक ऑब्जर्वेटरी की आवश्यकता थी, तो ये ऑब्जर्वेटरी स्थापित की गई थी कोयल कैनाल। जो कोयल कैनाल ये कहाँ है? तमिलनाडु में, वहाँ पर एक ऑब्जर्वेटरी स्थापित की गई थी। ये एक हिल स्टेशन है, तो वहाँ से क्या मौसम संबंधित जानकारी लेना ईजी हो जाता है, आसानी से मौसम संबंधित जानकारी मिल जाती है, इसलिए कोयल कैनाल वेधशाला का स्थापना की गई। तो इन दोनों को मर्ज कर दिया गया अठारह सौ निन्यानवे में। ये जो कोयल कैनाल जो सोलर ऑब्जर्वेटरी है, इसकी स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी मिक्सी स्मिथ के द्वारा। चार्ल्स मिक्सी स्मिथ थी स्कॉटलैंड के, इनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। ये किसके बारे में जानकारी देती थी? ये मौसम विज्ञान के बारे में जानकारी देती थी, इसलिए इन दोनों को मर्ज कर दिया। एक स्पेस के बारे में जानकारी देगी, एक मौसम विज्ञान के बारे में जानकारी देगी, ताकि आसानी से पूरी जानकारी मिल सके। ये एक जो कोइन कैनाल के बारे में बात करें, कोडाई कैनाल के बारे में, ये एक हिल स्टेशन है और ये ऐसी लोकेशन पर है जिससे कि इसके बारे में जानकारी मिलना और भी आसान हो सकता है। इसकी ये देखो लोकेशन, ये तमिलनाडु ईस्टर्न घाट है, यहाँ पर ये लोकेटेड है, तो इसकी लोकेशन भी याद रखना, ये लोकेटेड कहाँ पर है? तमिलनाडु में लोकेटेड है। तो ये पूरी जानकारी देता था। अब इसी स्टेशन को क्यों चूज किया गया? क्योंकि इसकी जो लोकेशन है वो बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक है। अब हम इस कोइड कैनाल जो सोलर ऑब्जर्वेटरी है के एस ओ, इसके योगदान की बात, बात करें कि इसका योगदान क्या रहा है, इसका कंट्रीब्यूशन क्या है। ये कई सारी जानकारी दी थी इसने, कई सारे जो सन स्पॉट थे उनके बारे में जानकारी दी। डेटा रिपोजिटरी के बारे में बात करी इसने। भविष्य में किस प्रकार से अर्थ है, वहाँ पर जो मौसम है वो चेंज हो सकता है, इसके बारे में जा, जा, जानकारी दी इसने। इसने सोलर का जो पूरा सोलर सिस्टम है उसके अवलोकन के बारे में जानकारी दी। जो इस प्रकार की दो और संस्था है, मतलब एक तो हमारी ये है, एक हमारी है कोइड कैनाल है, इसके अलावा दो और है। एक कहाँ पर है, एक पेरिस फ्रांस में है, इस प्रकार की ऑब्जर्वेटरी जो मौसम के बारे में जानकारी देती है, जो सोलर सिस्टम के बारे में जानकारी देती है। एक है अमेरिका में, ये माउंट विल्सन वेधशाला है, जो भी इस प्रकार की ऑब्जर्वेटरी है, जो भी इस प्रकार की जानकारी देती है। तो एक, एक हमारी है, दो इस प्रकार की और ऑब्जर्वेटरी है जो इस प्रकार की जानकारी देती है। और भी कई सारी जानकारी देती है, जैसे कि इलेक्ट्रोजेट है वो किस प्रकार से चलते हैं, इलेक्ट्रोजेट कहाँ चलते हैं, इलेक्ट्रोजेट पृथ्वी के ऊपर चलते हैं, ठीक है जी। पृथ्वी के ऊपर अलग अलग प्रकार की जो होते हैं ना स्पेस, उसमें ये चलते हैं, तो वहाँ पे किस प्रकार से काम करते हैं, जैसे आयन मंडल है, शोभ मंडल है, समताप मंडल है, इंग्लिश में स्ट्रेटोस्फीयर है, मीजोस्फीयर है, वहाँ पर ये इलेक्ट्रोस्फीयर है, इलेक्ट्रोजेट है, किस प्रकार से चलते हैं, किस प्रकार से काम करते हैं, उनके बारे में भी जानकारी देती है। ये पिलानी में लोकेटेड, हमने देखा कोडे कैनाल है वो पिलानी में है, जो कि ईस्टर्न घाट में स्थित है, तो इसकी लोकेशन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। हिल स्टेशन है ऊंचाई पर, तो वहाँ से इसकी जानकारी लेना और भी ज़्यादा आसान हो जाता है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था कोडाई कैनाल, जो सोलर वेधशाला बोलो या सोलर ऑब्जर्वेटरी बोलो, एक सौ पच्चीस साल उसको पूरे हो चुके हैं, तो उसके बारे में हमने देखा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है जुपिटर पर। अभी जुपिटर का एक मून है जिसका नाम है कैलिस्टो, इस मून पर ओजोन मिली है, इसलिए न्यूज में। तो देखो ये जुपिटर यानी बृहस्पति, इसका मून है जिसका नाम है कैलिस्टो, वहां पर क्या मिली, ओजोन मिली है, इसलिए न्यूज में। अलग अलग जो ग्रह होते हैं, ठीक है, प्लानिट होते हैं, उसके अलग अलग मून होते हैं। जैसे हमारे अर्थ की एक मून है, ठीक है, उसका नाम ही मून है, चंद्रमा नाम है, ठीक है। तो वैसे वैसे अलग अलग ग्रह होते हैं ना, प्लानिट होते हैं, उसके अलग अलग मून होते हैं। तो सबसे ज्यादा मून किसके हैं, वो है शनि के, सैटर्न है जो है उसके सबसे ज्यादा मून है, ठीक है। ये डेटा याद रखना, सबसे ज्यादा मून किसके, शनि के। उसके बाद में सबसे ज्यादा मून है फर्स्ट नंबर शनि, सेकंड नंबर पर है वो है ये जुपिटर। जुपिटर कितने नंबर पर, सेकंड नंबर, जिसे बृहस्पति ग्रह भी कहा जाता है, तो ये सेकंड नंबर पर है, यहाँ सबसे ज्यादा मून है। अब इसका जो मून है कैलिस्टो, कैलिस्टो जो मून है वो सबसे बड़ा मून है। बृहस्पति के जितने, जुपिटर के जितने भी मून है उसमें सबसे बिगेस्ट, सबसे लार्जेस्ट जो मून है उसका नाम है कैलिस्टो। ये जो ऑल ओवरऑल बात करें, ओवरऑल सोलर सिस्टम में जितने भी मून है उसमें थर्ड लार्जेस्ट मून है। इसके अलावा दो बड़े मून कौन कौन से, एक है टाइटन और एक गैनीमीड है, ये दो बड़े मून है। उसके बाद में थर्ड नंबर पे आता है कैलिस्टो। कैलिस्टो किसका मून है, कैलिस्टो जुपिटर का मून है। तो ये चीज याद रखना, जुपिटर का एक मून है कैलिस्टो, वो सब थर्ड लार्जेस्ट मून है जो कि जुपिटर का है। जुपिटर के सेकंड नंबर पे ये मून आते हैं, फर्स्ट नंबर पे कौन सा आता है, फर्स्ट नंबर पे सैटर्न आता है। और अभी न्यूज में क्यों है कैलिस्टो, क्योंकि कैलिस्टो पर ओजोन पाई गई है, इसलिए न्यूज में। अब कैलिस्टो के बारे में बात करें तो कैलिस्टो की जो संरचना है, यहाँ पर क्या चट्टान ज्यादा पाई जाती है, जो माउंटेन होते हैं वो बहुत ज्यादा देखने को मिले, यहाँ पर बर्फ भी देखने को मिली है, सल्फर डाइऑक्साइड भी देखने को मिली है, साथ ही साथ में इसमें गड्ढे भी देखने को मिले। इससे क्या साबित होता है, गड्ढे देखने से ये साबित होता है कि इसका है ना कहीं से कोलिजन हुआ था, कहीं से टकराया था, इसलिए यहाँ पर गड्ढे भी देखने को मिले।
ठीक है, साथ ही साथ बात करें इसके बारे में तो ये काफी टाइम तक इनएक्टिव रहा है। ये जो मून है कैलिस्टो काफी टाइम तक इनएक्टिव रहा है, जिसकी वजह से ये पूरा है वो निष्क्रिय हो गया। इससे ये साबित होता है कि यहाँ पर जो इस, जो इसकी स्थिति है वो काफी स्थिर रही है। ठीक है, काफी ये स्टेबल मून है, इसका यहाँ पर लोग भी बसाए जा सकते हैं। स्टेबल होने से क्या होता है, यहाँ पर ह्यूमन का आवास किया जा सकता है, ह्यूमन यहाँ पर निवास कर सकते हैं, because की इसकी स्थिति है वो काफी निष्क्रिय है, तो वो स्थिर है, एक जगह हिलता जुलता नहीं है, काफी मतलब नुकसान नहीं करता है। मतलब कहीं देखो अस्थिर ग्रह होते हैं वो आज रहने योग्य नहीं होते। ये जो है ना चंद्रमा जिसकी कैलिस्टो जिसके बारे में बात कर रहे हैं, ये काफी स्थिर है, तो यहाँ पर ह्यूमन सेटलमेंट भी हो सकता है। अब ओजोन भी मिल चुकी है, ओजोन मिली से ये साबित होता है वहां पर ऑक्सीजन भी है, तो वहां पर ह्यूमन सेटलमेंट हो सकता है। तो ये इसके बारे में था। अब ओजोन के बारे में बात करें तो ओजोन क्या है, ऑक्सीजन के तीन अणुओं से मिलकर बनता है, oxygen plus O two plus O two, ये तीनों मिलकर ओ थ्री बन गया, O two, O two, O two, मतलब ऑक्सीजन के तीन अणु मिलने से ओ थ्री बन गया। ओ थ्री का उपयोग बहुत ज्यादा है, मतलब इसके यूज बहुत ज्यादा है। क्या महत्व है ओ टू का, मतलब ओ थ्री का? ओजोन है ना हमारे, मतलब कहाँ पर स्थित है, पहले बात करें तो ये स्थित कहाँ है, ये समताप मंडल में स्थित है। समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फीयर में स्थित है। तो सन से आने वाली जो डायरेक्ट किरणें होती है, सन से अलग अलग किरणें आती, अलग अलग रेडिएशन है वो हमारे अर्थ पे आती। जैसे कि जैसे कि अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट भी अलग अलग टाइप की होती है। एक अल्ट्रावायलेट ए होती है, अल्ट्रावायलेट बी होती है, अल्ट्रावायलेट सी होती है। हिंदी में अल्ट्रावायलेट को कहा जाता है पराबैंगनी किरणें। तो सूर्य से अलग अलग पराबैंगनी किरणें आती है। तो ये जो ओजोन मंडल है, जो कि ओजोन परत है, ये कहाँ पर स्थित है? ओजोन परत, ओजोन परत है वो समताप मंडल में स्थित है, स्ट्रेटोस्फीयर में स्थित है। अब ये जो किरणें आती है ना, इसको ये ऑब्जर्व कर लेती है। ओजोन की जो परत है वो सन से आने वाली किरणों को ऑब्जर्व कर लेती है। ये हानिकारक किरणें काफी ज्यादा नुकसानदायक होती है। अगर इंसान इसके डायरेक्ट टच में आ जाए इस किरणों की, तो इंसान को कैंसर हो सकता है, ठीक है, वो अंधा हो सकता है, कई सारी स्किन डिजीजेस में त्वचा से संबंधित रोग है वो इंसान को फेस करने पड़ सकते हैं। इसलिए सन से आने वाली पराबैंगनी किरणें अल्ट्रावायलेट बी, अल्ट्रावायलेट सी को रोकने का काम है वो ओजोन के द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसलिए ओजोन का यूज बहुत ज्यादा होता है। ये काफी ज्यादा नुकसानदायक किरणें होती है, हमने देख ही लिया है। इसमें ये देखो इस किरणों के बारे में, इसमें जो इसकी जो तरंग दैर्ध्य है ना वो इतनी होती है, तो ये याद रखने की जरूरत नहीं कि तरंग दैर्ध्य क्या है, ये आपको पता करने की जरूरत नहीं है। तो आप देखना ये काफी ज्यादा नुकसानदायक होती है, इसमें काफी ज्यादा नुकसान होते हैं, जैसे कि कैंसर हो सकता है, ऊतक होता है परिवर्तन हो जाता है, डीएनए में परिवर्तन आ जाता है, जो स्किन डिजीज है वो देखने को मिलती है, काफी ज्यादा देखने को नुकसान हो जाता है। अब कैलिस्टो पे अगर ओजोन मिली है, इसका मतलब ये है कि कैलिस्टो पे ओजोन है, इसका मतलब ऑक्सीजन भी है, तो यहाँ पे ह्यूमन सेटलमेंट हो सकता है, इंसानों के बसने के लिए काफी अच्छी जगह हो सकती है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था बृहस्पति के बारे में। बृहस्पति जुपिटर जिसका एक मून है कैलिस्टो, वहां पर ओजोन मिली है, तो इससे संबंधित पूरा आर्टिकल था। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर।
नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स के बारे में। देखो ये है ना हर बार न्यूज में आएगा क्योंकि ये मंथली बेस पर इंडेक्स को रिलीज किया जाता है, तो हर बार आपको ट्रैक करने की आवश्यकता नहीं है कि पीएमआई ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है। बट अभी जो न्यूज में है ये 16 सालों के हाईएस्ट पीक पे चला गया है, पीआई में इंडेक्स है वो काफी ज्यादा अच्छे सिग्नल दे रहा है। तो इसके बारे में हम नहीं देखेंगे, न्यूज हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं होती है। हम बात कर लेते हैं परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स के बारे में। पीएमआई होता क्या है? सबसे पहले क्या होता है, एक कोई कंपनी है, ठीक है, उसको अलग अलग सवाल पूछे जाते हैं। क्या सवाल पूछे जाते हैं? कंपनी को पूछा जाता है कि आपके पास में नए ऑर्डर कितने हैं, क्या नए नए क्या क्या काम करने वालों। इसके साथ में कंपनी से ये भी पूछे जाते हैं कि आपके पास में इन्वेंट्री कितनी है। इन्वेंट्री क्या होती है कि आपके पास में बैकग्राउंड में कितना सामान पड़ा हुआ है, आपके पास में कितना प्रोडक्शन है, आपकी सप्लाई कैसी है, कितनी सप्लाई आप करोगे, आप में जो एम्प्लॉयमेंट है उसका एनवायरमेंट कैसा है। ये सारे के सवाल पूछ के एक वेट निकाला जाता है। इस सवाल में लगता है कि सारी चीजें प्लस में आ रही है, इसका मतलब है कंपनी अच्छे काम करेगी, इसका मतलब है प्रोडक्शन बढ़ेगा, इसका मतलब है ग्रोथ भी बढ़ेगी। तो एक वेटेज निकाला जाता है। ये वेटेज है पचास, पचास नहीं पचास माइनस पचास और पचास प्लस में निकाला जाता है। अगर पचास माइनस है मतलब पचास से कम है, इसका मतलब है कि है ना वो ग्रोथ है वो डाउन हो रही है। पचास से कम है इसका मतलब ग्रोथ डाउन है। इक्वल पचास के बराबर है इसका मतलब है ग्रोथ सिमिलर है, ना बढ़ रही है ना कम हो रही है। और पचास से ज्यादा है इसका मतलब है ग्रोथ ज्यादा देखने को मिलेगी। तो तीन प्रकार से निकाला, अगर पचास से कम है तो ग्रोथ कम है, पचास से ज्यादा इसका मतलब ग्रोथ ज्यादा है, पचास है तो सिमिलर है। इस आधार पे तो आपको ये फॉर्मूला दे रखा है, ये याद करने की आवश्यकता नहीं है, ये फॉर्मूला क्वेश्चन में नहीं पूछा जाएगा। आपको ये पूछा जा सकता है कि परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स है, पीएमआई है, वो किसके द्वारा रिलीज किया जाता है, ठीक है, इसको रिलीज किया जाता है एस एंड पी है ना ग्लोबल, उसके द्वारा रिलीज किया जाता है। पहले ये एक अलग कंपनी थी, बाद में है ना इसका मर्ज हो गया एस एन पी के द्वारा, तो अभी है एस एन पी के द्वारा पीएमआई को रिलीज किया जाता है। पहला पॉइंट ये याद रखना है। बाद में पीएमआई में क्या ग्रोथ हुआ है आपको याद रखने की ज्यादा जरूरत नहीं है क्योंकि ये मंथली बेस पे चेंज होता जाता है। बट ये चीज जरूर याद रखना, इसे हर महीने रिलीज किया जाता है, मंथली बेस पे इसे रिलीज किया जाता है। एस एन पी द्वारा रिलीज किया जाता है, महीने बेस पे होता है। किस लिए निकाला जाता है? कंपनियों का प्रोडक्शन कैसा उसे ट्रैक करने के लिए इसे रिलीज किया जाता है। तो एक स्कोर दिया जाता है कि कंपनी में किस प्रकार से कंपनी परफॉर्म करेगी, भविष्य में क्या इकोनॉमी जा सकती है, इसको ट्रैक करने के लिए पीएमआई को निकाला जाता था। तो ये पूरा आर्टिकल है हमारा पीएमआई से संबंधित, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत है नहीं, बस आपको इतना पता होना चाहिए कि आर्थिक स्थिति कैसी है, उसको एक संकेत के रूप में, एक इंडिकेटर के रूप में पीएमआई का यूज किया जाता है। जो कंपनियों का मासिक सर्वेक्षण होता है, मंथली बेस पे से सर्वे निकाला जाता है। किसके द्वारा निकाला जाता है? एस एंड पी के द्वारा निकाला जाता है। और क्या होता है, कंपनियों को पूछा जाता है। ये सारी चीजें हमने देख ली है। एक इंडिकेटर निकाला जाए, पचास से पचास के बीच में नंबर दिए जाते हैं, पचास से नीचे है तो खराब है, पचास से ऊपर है सही है, और पचास है तो वो इक्वल है। तो ये पूरा आर्टिकल था पीएमआई के बारे में। आज की डिस्कशन में इतना ही था। फिर कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, कुछ पीवाई क्यूज है जो यूपीएससी ने पूछे थे प्रीवियस ईयर में, वो जरूर आप देख लेना। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.